हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Farming Journey में। दोस्तों, काफ़ी समय के बाद अपना वीडियो आज अपलोड होने जा रहा है, तो बहुत काम की वजह से वीडियो बीच में अपलोड नहीं कर सका, इसके लिए सॉरी। अब दोस्तों आज हम स्प्रे लेने वाले हैं Conika Fungicide का, जो कि एक dhanuka कंपनी की आती है। और इसमें क्या स्पेसिफिकेशन है, ये क्या कार्य करता है, इसका क्या बेहतर डोज रहेगा एवं ये कौन-कौन से फंगस को कंट्रोल करता है। मेरी मा-, मानो तो ये है कि ये फंगस में रामबाण है। फ्लावरिंग स्टेज हो या फिर अपने, अ, कोई भी डालियों में फंगस हो, सभी के लिए ये कोनिका बेस्ट रहता है। तो कौन-कौन से फंगस को कंट्रोल करेगा, इसका क्या सही डोज रखना है, किसके साथ इसको मिलाना है एवं इसका डोज कितना रखना है एवं प्राइस क्या है, तो संपूर्ण जानकारी मिलेगी वीडियो में एंड तक बने रहे। तो सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं ये क्या है और इसमें क्या टेक्निकल फॉर्मुलेशन आता है। ये dhanuka कंपनी की कोनिका आती है, ये फंगिसाइड एंड बैक्टीरियासाइड दोनों है, इसमें फंगिसाइड ऐड है और बैक्टीरियासाइड भी है। बात करते हैं इसके टेक्निकल फॉर्मुलेशन की, तो इसमें kasugamycin 5% plus copper oxychloride 45% WP। दोस्तों ये एक कॉन्टैक्ट फंगिसाइड है, ये सिस्टमिक नहीं है। अब दोस्तों बात करते हैं ये कौन-कौन से फंगस को कंट्रोल करता है, हम कौन-कौन सी फसल में इसका कंट्रोल है। तो ये लगभग सभी प्रकार के फंगस को कंट्रोल करता है। इसमें copper है तथा बैक्टीरिया साइड kasugamycin है। इसके लिए सभी प्रकार के sheath blight, early blight, downy mildew, powdery mildew, anthracnose, Cercospora, Colletotrichum, जितने भी टाइप के फंगस है, लगभग 99% फंगस में ये रामबाण है। आप कोई भी महंगे से महंगा स्प्रे ट्राई कीजिए, लेकिन इ-, इसके बाद कोनिका लीजिए तो आपको रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। अब दोस्तों बात करते हैं इसका डोज आपको क्या रखना है, तो साथ में मैं आपको डोज भी सब बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले दोस्तों इसको मैं खोल देता हूँ। आ, ये एक किलो की पैकिंग है और इसके मैंने दो भाग बना दिए, आधा किलो आधा आधा किलो कर दिया। तो इसका आपको डोज रखना है एक ड्रम यानी 200 लीटर पानी में 500 ग्राम यानी 2.5 ग्राम पर लीटर। इसको आपको 2.5 ग्राम पर लीटर का डोज रखना है। तो मैंने आधा किलो इसमें से पहले ऑलरेडी निकाल दिया है। दोस्तों एक जब गोल बनाए तो एक चीज़ का आप मेन मुख्य ध्यान रखें कि इसको आप पूरे 200 लीटर पानी में इसका गोल नहीं बनाएं। इसको एक अलग बाल्टी में पहले यूज़ बाल्टी में ले ले, ताकि आपको ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा। ये मैं इसमें डाल देता हूँ।
ये डाल दिया मैंने पूरा, इसमें कुछ पीछे बसा हो तो उसको भी अच्छे से मिक्स करके डाल देना चाहिए। ये डाल दिया। अब इसको अलग से हिलाना है अच्छे से। मैं इसको अच्छे से हिला देता। इसको पाँच से दस मिनट हिलाना है तथा इसको पाँच मिनट पड़ा भी रहने देना है, ठीक है। दोस्तों अब इसके साथ में क्या ऐड करूँगा, इसके साथ में इंसेक्टिसाइड वगैरह कुछ ऐड नहीं करूँगा। इसके साथ ओनली मैं ऐड करूँगा सिलिकॉन, जो कि अपना ये है Apsa 18। सबसे दोस्तों best fungicide sorry silicone based यही रहता है Apsa 18, जो कि amway कंपनी का आता है। इसका बहुत ही तगड़ा रिजल्ट देखने को मिलता है, बारिश के मौसम हो या फंगस का अटैक ज़्यादा हो तो इसको मैं साथ में लूँगा, कोनिका प्लस Apsa 18। अब दोस्तों इसका क्या डोज रखना है वो भी मैं आपको बता दूंगा। तो इसका आपको डोज रखना है 80 एम एल दो सौ लीटर पानी में। हमेशा 80 एम एल ही दो सौ लीटर पानी में ले, ना तो कम ले और ना ही ज़्यादा ले। अब दोस्तों जो बाल्टी में तैयार किया था वो सभी इसमें डाल देता हूँ मैं पूरा। ये मैंने डाल दिया है पूरा। अब इसको अच्छे से हिलाना है, जब तक पूरा मिक्स ना हो तब तक हिलाते रहना है इसको। अब दोस्तों मैं इसके अंदर ये Apsa 18 अपना इसको डालूंगा 80 एम एल दो सौ लीटर में। ये अपना आ गया दोस्तों 80 एम एल देता हूँ। ये अच्छे से मिक्स हो गया। अब आप इसका स्प्रे कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स करने के बाद ये अपना गोल अभी रेडी है, पाँच मिनट बाद स्प्रे के लिए रेडी हो जाएगा। जब दोस्तों फ्लावरिंग स्टेज होती है उस समय फंगस का ज़्यादा अटैक रहता है, तो एक बात आप ध्यान रखें कि फ्लावरिंग स्टेज में इसका डोज 500 ग्राम नहीं रखे, उससे कम रख सकते हैं, क्योंकि ये थोड़ा हार्ड पड़ता है। जब फ्लावरिंग स्टेज हो तो आप 300 इसका डोज रख सकते हैं। साथ में आपको इसके साथ कुछ नहीं मिलाना है एवं सभी प्रकार की फसलों में आप इसका उपयोग कर सकते हैं। कैसी लगी वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद किसान मित्रों।